नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर थ्री रिजल्ट की सीरीज चलते हैं, उसके अंदर आई एफ सी आई का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आज ही आया। अभी शाम को चार बज के पचास मिनट पे अपडेट मिली हमें बी एस सी की साइड पे, तो वहाँ से रिजल्ट का आउटकम निकला है। तो मैंने सबसे पहले आप लोगों से शेयर करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे रिजल्ट के बाद इसमें इंपैक्ट देखने को मिला। कल के दिन कल के दिन गिरावट होगी, गिरावट की वजह भी थोड़ी देर में पता चलेगी और रिजल्ट का ओवरव्यू करना, करना करेंगे अभी थोड़ी देर में। तो इन सब चीज़ों के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो आई एफ सी आई, तो आई I F C I limited, तो बेसिकली कंपनी फाइनेंस सेक्टर के अंदर एन बी एफ सी कंपनी है और पी एस यू कंपनी है। तो गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर अंडर कंपनी काम करती है, तो इसके साथ और भी कंपनियां मर्जर होकर काम करती है। तो बेसिकली कॉर्पोरेट सेक्टर को फाइनेंस करते हैं, सिक्योरिटी प्रोडक्ट्स पे काम करते हैं और प्रोजेक्ट को फाइनेंस करते हैं ये लोग। तो गवर्नमेंट से जो भी स्कीम निकलती है, किसी भी तरह लोन टेंडर कराना, तो ये लोग वो उसका प्रोडक्शन पाइप उस तरह के देखिए इनकी सब्सिडी कंपनी सिक्योरिटी के अंदर ये सारी कंपनी एसोसिएट के अंदर ये सारी कंपनी इनके साथ एसोसिएट होकर काम कर रही है। तो बेसिकली मेन मेन इनका काम है कॉर्पोरेट को फाइनेंस करना, ठीक है। दूसरा इसके साथ जो एस सी एस टी का जो लोन सेंक्शन होता है, एम एस सी को, वो एम एस सी को लोन देना होता है, सूक्ष्म सूक्ष्म लघु उद्योग को जो सपोर्ट करने तो गवर्नमेंट की तरफ से, जैसे कोई स्कीम लॉन्च हुई है उसकी तरफ से कोई सब्सिडी मिल रही है, तो इस कंपनी के द्वारा ये लोग गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट के द्वारा गवर्नमेंट अपने फाइनेंस इस कंपनी के द्वारा करती है। तो ये हर किसी के प्रोजेक्ट में हेल्प करते हैं, ठीक है ना। तो कई सारे प्रोजेक्ट भी इनके द्वारा हुए हैं, तो कई सारे उसमें ये लोग वर्किंग ऑलरेडी। तो चलिए बेसिकली मेन है नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है, पब्लिक सेक्टर कंपनी है और ये लोग कई तरह के फाइनेंस करते हैं। तो चलिए आप समझते हैं इसके अंदर इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट का ओवरव्यू करते हैं और यहाँ से कैसे रहने वाला ट्रेडिंग सेशन उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो देखिए इसका रिजल्ट अभी ये अपडेशन हमारे को चार बज के पचास मिनट पे मिली है। देखिए आज ही के दिन ग्यारह फरवरी दो हज़ार बाईस, अभी आउटकम पूरा नहीं निकला है। तो अब इनके अर्निंग्स की बात करेंगे, कितनी अर्निंग्स हुई इस क्वार्टर में और कैसा रहा रिजल्ट वो समझेंगे। देखिए टोटल सबसे पहले इनकी अर्निंग्स करोड़ के अंदर ये देख सकते हैं आप। अब यहाँ से देखेंगे हम कि इनकी टोटल रेवेन्यू टोटल ऑपरेशन से कितनी आई है। तो टोटल रेवेन्यू इनको आया, टोटल इनकम इनको आई है सौ करोड़ की। तो लास्ट क्वार्टर में इनकम थी एक सौ छः करोड़ की और लास्ट ईयर थी चार सौ करोड़ की। तो ये जो है तो बहुत बड़ा डिफरेंशियल देखने को मिला, क्वार्टर क्वार्टर वाइज भी डिफरेंशियल मिला हमारे को तीन से चार परसेंट का। आप देख सकते हैं लास्ट क्वार्टर में एक सौ छः करोड़ थी वो घट के हुई है सौ करोड़ और लास्ट ईयर चार सौ करोड़ थी वो घट के हुई है सौ करोड़। तो ईयर ईयर वाइज और क्वार्टर क्वार्टर वाइज डिफरेंशियल में देखने को मिल रहा है हमारे को। अब एक्सपेंस की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में एक्सपेंस हुआ इनको चार सौ उनतीस करोड़ रुपये का और लास्ट क्वार्टर में सात सौ उनहत्तर करोड़ का था, लास्ट ईयर में एक हज़ार दो सौ चौरासी करोड़ था। तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज ये रिवर भी एक्सपेंस में घटत देखने को मिली है। बट ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करेंगे तो इनका ऑपरेशन प्रॉफिट आया इस क्वार्टर में इस क्वार्टर में ऑपरेशन प्रॉफिट आया इनको 328 करोड़ का। लास्ट क्वार्टर में माइनस में गया है इस बार, देख सकते हैं आप, क्योंकि 100 करोड़ की इनकी इनकम है और इनको टोटल एक्सपेंस चार सौ उनतीस करोड़ हुआ, तो माइनस में तो आना ही था, तो माइनस में 328 करोड़ का आया। और लास्ट क्वार्टर में माइनस में छः सौ तिरसठ था और लास्ट ईयर आठ सौ तिरासी था। तो ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर भी डाउनफॉल देखने को मिला है, बट घाटा तो घाटा ही है। कंपनी हर बार घाटा कर रही है और इस बार भी कंपनी ने अच्छा खासा घाटा दिखाया है। आप देख सकते हो ऑपरेशन प्रॉफिट के अंदर। अब नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट में इस बार बड़ा देखने को मिली हमारे को, सात माइनस में सात सौ इकतीस करोड़ हुआ है और लास्ट ईयर लास्ट क्वार्टर पाँच सौ पच्चीस करोड़ था और लास्ट ईयर सात सौ चालीस था। तो घाटा तो नेट प्रॉफिट माइनस पिछले क्वार्टर के अकॉर्डिंग भी बढ़ के मिला। देखिए पिछले क्वार्टर माइनस में पाँच सौ पच्चीस था, बढ़ के हुआ है सात सौ इकतीस माइनस में, और लास्ट ईयर सात सौ चालीस था माइनस, वो बढ़ घट के हुआ है सात सौ इकतीस। तो देखिए नेट प्रॉफिट में तो घटत देखने को मिली हमें क्वार्टर ईयर ईयर थोड़ी सी, बट क्वार्टर क्वार्टर में अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल रही है। अब अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे तो अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में इसको अर्निंग पर शेयर हुआ है थ्री पॉइंट माइनस में थ्री पॉइंट अट्ठावन है, तीन पॉइंट अट्ठावन हुआ इस क्वार्टर में माइनस में, और लास्ट क्वार्टर में दो पॉइंट अट्ठावन था माइनस में और लास्ट ईयर दो थ्री पॉइंट नब्बे था। तो ईयर ही वाई तो थोड़ा सा डाउनफॉल है, बट क्वार्टर क्वार्टर भाई अच्छा खासा डिफरेंशियल देखने को मिला है, यानी माइनस में टू पॉइंट अट्ठावन था, वो घट के बढ़ के हुआ माइनस में थ्री पॉइंट अट्ठावन। तो ईपीएस में बढ़त देखने वाली, यानी जो घाटा है कंपनी को वो बढ़ता हुआ नजर आया हमें, ईपीएस भी बढ़ता नजर आया हमें, ऑपरेशन प्रॉफिट भी बढ़ा देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर, और नेट प्रॉफिट में बढ़ा देखने को मिली है ये, और सेल तो कम देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर बाई और ये ईयर बाई। तो देखिए घाटा तो घाटा हुआ है। तो कल के दिन इस शेयर के अंदर मूवमेंट देखने का किसी तरह कोई डिविडेंड डील नहीं है, तो कल के दिन इसमें गिरावट देखने को मिलेगी। गिरावट की वजह भी थोड़ी देर में और, और एक्सप्लेन हो जाएगी चार्ट पे हम जब चलेंगे हम इसके। तो सबसे पहले इसका मार्केट कैप समझते हैं। आज की डेट में मार्केट कैप क्या है, इसके अंदर कैसा रहने वाला है, क्या ट्रेडिंग सेशन वो समझते हैं। तो I F C I limited आपको Nse Bse दोनों पर रजिस्टर, इसका मार्केट कैप आज की डेट में दो हज़ार नौ सौ नब नौ सौ दस करोड़ रुपये का। स्टॉक आर ओ सी इसका चल रहा है माइनस में five point eighty four percent का। बुक वैल्यू इसकी तेरह रुपये तीन पैसे की है। रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका माइनस में पैंतालीस पॉइंट टू परसेंट है। डिविडेंड कंपनी नहीं देती, इसका फेस वैल्यू दस रुपये का है। कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री है और कंपनी स्टॉक ट्रेड कर रहा है one point zero eight times of book value. अब देखिए इसके अंदर और क्या इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं इस क्वार्टर में कैसी रही है। तो देखिए प्रमोटर की होल्डिंग सेम है तिरसठ पॉइंट इक्यासी और एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई। देखिए लास्ट क्वार्टर में एफ I की होल्डिंग टू पॉइंट पचास थी, बढ़ के टू पॉइंट तिरपन हुई है और डी I S की होल्डिंग नौ पॉइंट जीरो थ्री थी, वो घट के हुई है zero eight point eighty sixty seven और पब्लिक की होल्डिंग चौबीस पॉइंट निन्यानवे।
तो देखिए रिजल्ट तो ख़राब है, रिजल्ट का इम्पैक्ट आपको कल के दिन जरूर देखने को मिलेगा और कल शायद इसमें लोअर सर्किट भी मिल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। अब ये कहाँ पे रुकेगा वो हमें थोड़ी देर में समझेंगे चार्ट के अंदर। तो सबसे पहले आज का ट्रेडिंग सेशन देखते हैं, इसका ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा आज का। तो देखिए आज ये तीन परसेंट गिरावट के साथ ये बंद हुआ, क्योंकि रिजल्ट अभी आया मार्केट बंद होने के बाद। तो आज ये ओपन होता चौदह रुपये पचास पैसे पे, हाई मारा पंद्रह रुपये पाँच पैसे का, लो मारा चौदह रुपये पच्चीस पैसे का, फिफ्टी टू हाई है इसका अट्ठारह रुपये पचासी पैसे, फिफ्टी लो है आठ रुपये पच्चीस पैसे का। पाँच दिन के अंदर इसने अभी तक हमारे को पाँच परसेंट रिटर्न दिया माइनस में, वन मंथ के अंदर इसने तेरह परसेंट रिटर्न दिया माइनस में, सिक्स मंथ के अंदर बारह परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर तक चौदह परसेंट रिटर्न दिया हमारे को माइनस में। अब देखिए चार्ट पे तो एक दमखम देखने को मिल रहा था, देखिए गिरावट तो है ही। कल के दिन ये अगर अपने हंड्रेड डे के एम को तोड़ेगा तो लोअर सर्किट लग सकता है कल के दिन में, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि रिजल्ट खराब है, घाटे पे घाटा हो रहा है कंपनी को, हर क्वार्टर में घाटा होता है, घाटा कम नहीं हो रहा, बढ़ रहा उल्टे घाटा कम हुआ है, बस इतना नहीं है। ईयर ईयर वाई बहुत बड़ा और सेल में बहुत बड़ी कमी देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर और ईयर वाई। तो देखिए अब यहाँ पे एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है हमारे को दस रुपये, ग्यारह रुपये के, बारह रुपये के आसपास। तो बारह रुपये के लेवल अगर होल्ड कर जाता तो ठीक है, नहीं तो अपना फिफ्टी टू हाई भी, फिफ्टी टू लो भी अपना जल्दी ब्रेक करता नजर आएगा। तो आपको इस हफ्ते में बारह रुपये के आसपास नजर आ जाए, कोई बड़ी बात नहीं। कल के दिन सर लोअर सर्किट लग गया तो कल के दिन ये बारह रुपये के लेवल आपको दिखा देगा। अगर बारह रुपये का लेवल होल्ड करे तो ठीक है, नहीं तो ये अपना फिफ्टी टू वीक भी, फिफ्टी टू वीक अपना जल्दी तोड़ेगा, यानी आठ रुपये के नीचे भी ट्रेड करता नजर आपको जल्दी आ सकता है, क्योंकि रिजल्ट का इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। और आर एस आई भी अब हमारा फोर्टी के नीचे जा चुका है और एम एस सी डी पूरा क्रॉस मूविंग होने को तैयार है। तो कल के दिन इसमें गिरावट होगी। अगर आपके पास है तो होल्ड करना तो होल्ड करिए, निकलना चाहते तो निकल जाइए, और फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी, शेयर को अवॉइड करिए अभी के हाल फिलहाल के लिए। आगे फ्यूचर में देखेंगे, आगे जब इसमें करेक्शन होने के बाद फिर से अब ट्रेंडिंग का वो आएंगे तो जब मैं इसमें बाइंग का ऑप्शन आपको फिर से दूंगा। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.